नमस्कार मैं हूँ निवेदिता भारती क्रिकेट टीम के ओल राउंडर हार्दिक पांडिया ने विश्वकप में धमाल मचाया हुआ है वो विश्वकप में सबसे चर्चित खिलाडियों में से एक हैं विरोधी टीमों में जहां पांडिया का खौफ है तो वहीं हार्दिक ने भी अब अपने इरादे साफ कर दिये हैं ICC के अधिकारिक वेबसाइट पर भारती क्रिकेटर हार्दिक पांडिया का एक वीडियो शेर किया गया है जिसमें पांडिया ने कहा है कि वो चाहते हैं कि लॉड्स के मैदान पर वो अपने हाथों में विश्वकप की ट्रोफी को उठाएं उन्होंने कहा कि वो 14 जुलाई को लंदन के लॉड्स स्टेडियम में विश्वकप की ट्रोफी अपने हाथ में उठाने की इच्छा रखते हैं जिस तहा से साल 1983 में भारत के पूर्व कप्तान कपिल देव ने लॉड्स की बैलकिनी में ही विश्वकप की ट्रोफी को उठाया था हार्दिक ने इस वीडियो में खुद के खेल को लेकर भी कई बाते की हैं हार्दिक ने कहा कि मेरे लिए भारत की ओर से खेलना सब कुछ है ये मेरी जिन्दगी है मैं इस खेल को प्यार और जुनून से खेलता हूँ मुझे चुनौतिया पसंद है तीन साल से मैं इस विश्वकप के लिए तैयारी कर रहा था और अब समय आ गया है कि मैं 14 जुलाई को विश्वकप ट्रोफी अपने हाथ में उठाओ इस दोरान उन्होंने अपनी पुरानी यादों को भी शेयर करते हुए कहा कि जब 2011 में भारत ने विश्वकप के खिताब पर कबज़ा जमाया था उन्हें वो दिन भी अच्छी तरह से याद है दो अप्रेल को श्रिलंका को मात देकर जब भारत ने विश्वकप जीता था उस वक्त वो मुंबई में थे उन्होंने कहा था कि मैं जब भी उस दिन के बारे में सोचता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं मैंने सारी रात उस जीत का जश्न सडकों पर मनाया था विश्वकप 2019 में खेलना मेरा मेरे साथियों और भाईयों का सपना रहा है मैं सिर्फ विश्वकप जीतना चाहता हूँ और मुझे उमीद है कि मैं ऐसा कर पाऊंगा और फिर जो जश्न मैंने मुंबई की सडकों पर मनाया था वो जश्न मैं लॉट्स के मैदान पर मनाऊँगा हार्दिक ने बड़े ही मजाकी अंदाज में कहा कि टीम इंडिया पर खिताब जीतने का कोई दबाब नहीं है क्यूंकि ऐसा केवल सवा सो करोड लोग ही चाहते हैं इसलिए हम पर इसका प्रेशर नहीं है आपको बता दे कि हार्दिक पांडिया अपनी शांदार स्वाम में चल रहे हैं औस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच में उन्होंने 27 गेंदों पर 48 रन बनाये थे जिसे देखकर आउस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान भी कहे उठे थे कि हार्दिक का तोड किसी दूसरी विरोधी टीम में नहीं है वो जिस तरह से खेल रहे हैं वो विरोधियों को डराने वाला है विश्वकप की अंक तालिका में भारतिय टीम तीसरे स्थान पर है और खिताब की सबसे बड़ी दाविदारों में से एक है विश्वकप को जीतने का सपना हार्दे के साथ सवा सो करोड देशवासियों की आखों में भी बसा हुआ है अगया विश्वकप की अपने बस दीसरे सबस्क्राइब की एंस इन की करो अप्रू की बसा काुदूशर सकती है अजरल किए विश्वकiva की अवामाफियों हम एट थिए जा प्र पर की पूल सबस्क्राइब पर है प्रेज्डर्ट रावान, प्रेचा-फजिस अ घर किछुधन दोगा है, यह जो नहीं तोगा है, जिए एक भावन नहीं का इन है, इन नहीं प्रेचा है तो चानक पुर्डूर्ट का इन फिर आफिकान प्रेंश नहीं है, ग्होंत पर चाया है करो जाफ जब वीक था इक शेड़ने करोज़ दूवाराइ पना गैजने खर वीड़िट जार्ट सेरें हैंने हैं इसकाफ चाहिए मैं पूसर है चूशरा है आफ यह चौशर करो ऑार वो चाहिए प्यक्षार के जाफ मैं बहुंत थे जुब पार यहा अच्छीद अच्छीड मेका छीन सराविले केवली नोग को टोकुट है.. तो क्या इस तरह की कोई ऑफिशल कांफिशन हम लोग को मिलेगा, क्योंकि अभी तक सब हम लोग सोर्सेश। I think official, मेरे कहाल से, एक message गया है हमारी तरफ से. So far we haven't received any message regarding Rishrappant. So the thing is that in around 10 or 12 days we will be taking a call on the status of Shikhar. And till that point, just to make sure that if and when the replacement is required, and I am saying if and when, then it is always good to have the replacement player coming in and practicing with the team as a standby. Is Rishrappant coming or not? He will be there for the game in Manchester, so he won't make it there, but he will be there in Manchester. Thank you. Sanjayb, you were asked this before, but you think in situations like this where your batsmen can't even get proper practice, bowlers can't bowl at the nets, how difficult is it for the team to keep itself motivated and technically prepared for the challenges there? I mean, we've had a fair time to prepare ourselves because we spent a lot of time before our first match. So that was an advantage. And even whatever opportunities that the players have got so far, everybody's got it to bat and bowl. So, from our batting point of view, all the six batsmen, except Kedar, who hasn't got a hit, but all the six batsmen have got a chance to go out there in the middle. And each of them have done really well in the roles or in the positions that they found themselves in. So, you've already got our top three batting really well and they've got runs under their belt. And then you've got Hardik and Mahi and even KL getting game time. So, that augurs really well. And it isn't necessary that you come to the nets every day. At times, you know, if you miss practice because of weather or something, that's still fine. But bowlers are also the same. Yeah, bowlers, I mean, they are in a good rhythm. And you do not really want to risk bowlers in conditions wherein, you know, the run-up is not really, you know, firm. So, you'd rather protect the bowlers rather than bowling them on nets wherein the outfield is slippery. Sanjay, obviously, Shikha's lost purely as a batsman for these next few games. But also, can you talk about what that means as far as not having left-hand, right-hand combination perhaps and how much of a factor that was in bringing Rishabh over? Yeah, I mean, it's always an added advantage if you have a right-left combination right at the top of the order. But, I mean, whatever is available to us, we have quality players. So, I mean, Shikha will definitely be missed in the next three to four games. But we have a great backup for each position. So, with that, we should be able to make it up. And that's the main reason for Rishabh being called in? Yeah, I mean, he bats in the middle order and obviously being a left-hander helps. And he was named in the standbys as well. So, the team management has gone and picked him as per the order. Sanjay Bhai, are you surprised that the Kokabuda ball is not swinging as much probably one would have expected despite having two new balls? If you see, I mean, the first game that you saw we played against South Africa, it was a challenging wicket wherein it wasn't easy to bat at all. So, it isn't that the conditions have been, you know, one-track. But because you saw South Africa being bowled out for 2.23. And we had to really work hard to get those runs. So, there is always something in the wicket. You can't really say that, okay, it's not swinging that much. But the ball is seeming as you saw in the last game also because the way Bhuneshwar Kumar took those wickets in the last couple of overs, he managed to get those wickets because the ball seamed in quite a bit. So, there is always something on offer for the bowlers. And even it may not seem from outside, but conditions are always challenging here in England. Sanjay, unlike before, when the openers would go after the bowlers, bang-bang. So, this time, Indian players were very restrained in the first 10 overs. Even today, Australia also was very restrained. Is it that kind of bang-bang start is not possible given these conditions and the two new balls factors? Yeah, it always is a factor here in this part of the world wherein the overhead conditions do make a big difference. So, the batsmen have to be a bit circumspect and they have to make those adjustments so that, you know, if the overhead conditions are cloudy, the ball will tend to do something in the air or off the wicket. And with two new balls, you'll always want the top order to show that discipline and, you know, put us in a great position because what we've seen is that if you are in a good position at the end of 10 or 15 overs, past the new ball wherein, you know, the seam tends to soften a bit up and the ball is not that much harder. So, from that point of view, it's always a good strategy. Every opening batsman would like to have that sort of a strategy wherein if the conditions are challenging, you would always want to give the bowlers the respect and at times bury your ego as well. But if it is nice and sunny and if you're chasing a target, then the strategy could be a little different. The approach of the batsman could be a little different. Sanjay, in England, there's no growth in the batsman. There's no growth in the batsman. I think that if you think about it, it's a good thing that you have to practice in the batsman. Or if you think about it, it's a good thing that you have to practice in the batsman. के लिए आफस्टम चा भायर ची बाल सोड ले के ल राहूल ने पन जरी 27 रंस के लिए स्थिल पन जी पार्टनर्शिप के लिए तने रोहित बरुबर कि वहां MS न यह ओन जी बैटिंग के लिए तर अनि माक्चा वाच मदे शिकर नी लागले नंतर पन करन तेला मीडवे पहल चांगले लाइत आहे तस भास होतों. हमारान किस फाइदा हुई